यूपीटर 2020 की परिक्षा तिथी के लिए PNP के द्वारा स्टाशन को प्रस्ताव भेज दिया गया है आवेदन कब से लिये जाएंगे और परिक्षा कब होगी इसके बारे में इस वीडियो में अमलोग चर्चा करेंगे साथी बात करेंगे येलेड में ऐसे अभीयर्थी जिनका अउसत अंक में भी वो अनुत्रिन होड़ा है तो इन अभीयर्थियों को प्रमोट का लाब नहीं दिया जाएगा साथी सिक्षा भरती को ले करके अभियूरत है कि मांग के बारे में चर्चा करेंगो और सिक्षा जगत से जुड़े अने प्रमुक खबरों को इस वीडियो में व्लोग डिटेल में देखने वाले हैं अब अगर शाषन की मजूरी मिल जाती है तो 15 जून के आज पास आवेदन प्रारम हो सकते हैं वहीं परिच्छा के क्रम में अभी कोई भी प्रस्ताओं नहीं बेजा गया है क्योंकि जैसा कि आपको ग्यात होगा उस कंडिशन में भी परिच्छा इतनी जल्दी नहीं हो पाएगी क्योंकि अगर कोरोना की वज़े से इंटर्मीडियर्ट की परिच्छा रद होती है तो यूपीटर की परिच्छा को भी आगे शिफ्ट किया जा सकता है इसी वज़े से इस प्रस्ताओं में परिच्छा तिथी को लेकर के कुछ भी जिक्र नहीं किया गया है अभी सिर्फ आवेदन लेने के बारे में प्रस्ताओं भीजा गया है और उनसे मांग किये कि जल्द जल्द नई परिच्छा की सिक्षक भरती का विज्ञापन प्रदेश की सरकार जारी करें जहां एक तरफ सिक्षक भरती का विज्ञापन जारी करने के लिए अभीरते लगतार दबाव बना रहा है वहीं दूसरी तरफ इसकूलों में NGO से पढ़ाने का प्रस्ताव भी सरकार बना रही है इसके पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे कन्वी जीनियस संस्था के लिए शाषन को प्रस्ताव भेजा गया है जैसा कि आपको ग्यात होगा कि पहले प्रथम संस्था के माध्यम से NGO संस्था चो थी उसके माध्यम से प्रात्मिक विद्यालियों में और उच्छे प्रात्मिक विद्यालियों में सिख्छन का कारे कराना जाना प्रस्तावी था इसके बाद से प्रदेश के सभी अभीयरतियों के द्वारा इसका विरोध किया गया, उसके बाद से उस प्रस्ताओं को वापस लिया गया, और उनकी आधार पर अभियर्तियों का मुल्यांकन करा रहा है तो यहाँ पर इसका पूरी तरीके से सिक्षक संग के द्वारा विरोध किया गया है यहाँ पर कहा गया कि परशदिय इस्कूलों में NGO का दखल तर्क से परे है कई चरणों के बाद स्कूलों में योग सिक्षकों की नियुक्ति होती है हम ऐसे अनाधिकरित संस्था वा लोगों का विरोध करते है क्योंकि NGO संस्था के माद्यम से कौन अभियर्थी बीयड है या फिर कौन बेटिसी नहीं है या फिर उन्हें सिटेट यूपीटेट पास किया है या नहीं या फिर किस आधार पर वो अभियर्थियों का मुल्यांकन कर रहे है RTE Act भी इसका विरोध करती है साथी यहाँ पर ये भी कहा गया है कि फिर सिक्षकों को मोटी सेलरी क्यों दिया जा रहा सिटेट और सिटेट फिर सिख्षक भरती परिचा पास करने के बाद कोई सिख्षक बनता है NGO में पढ़ाने वालों की वह सैक्षिक योगिता है किसी को पता नहीं है तो ये सबी सवाल उठ रहे हैं और निश्ची तोर पर ये गलत हो रहा है क्योंकि जहां एक तरफ अभियर्थी नई कात्मी की सिख्षक भरती की मांग कर रहे है वहां NGO की हेल्प ले करके अभियर्थियों का मुल्यांकन कराना या फिर सिख्षण कारे में उनसे सहायता लेना निश्ची तोर पर खेद जनक है और इसका खूले मन से अभियर्थियों के द्वारा विरोध भी किया जाना चाहिए डियलर्ट 2019 बैच में जिनकी सेकेंड समेस्टर में एक या फिर दो सब्जेक्ट में बैक लगी होगी उनको प्रतम समेस्टर में प्रमोट का लाब नहीं दिया जा सकता था पिछली रिपोर्ट के अनुसार लेकिन PNP ने नर्मी दिखाते हुए इन अभियर्थियों को भी प्रमोट के फॉर्मूले तयार करने के संदर में PNP ने साशन को और SCRT को एक प्रस्ताओ भेजा कि किस आधार पर इन अभियर्थियों को भी प्रमोट का लाब दिया जा सकता है अब वो प्रस्ताओ लगबद तयार हो चुका है और अब मंजूरी मिलने की भी बहुत ज़्यादा संभावना है क्योंकि SCRT ने इस पर सहमेती जताई है अभी हलाकी official notification जारी नहीं हुआ है लेकिन बहुत ज़्यादा chances है कि इसी पर मोहर लग सकती है अभियर्थियों को प्रमोट का लाब देने के संदर में और अगर आप उसत अंक में उत्तिर्ण हो जाते हैं भले ही second semester में एक या फिर दो subject में back लगी होगी उस condition में भी आपको प्रतम semester में प्रमोट कर दिया जाएगा लेकिन विशेश रुप से आपको ध्यान ये देना होगा कि अगर आप back लगते हुए भी अगर प्रतम semester में प्रमोट होते हैं या फिर नहीं होते हैं उस condition में आपको second semester के back subject का paper हर हाल में देना ही देना होगा और अगर आप प्रमोट नहीं होते हैं तो प्रतम semester के सारे paper आपको देने होंगे ठीक है आप चलिए ओसत अंक क्या है इसको समझ लेते हैं देखिए आप अपना second semester का result open करके देखिएगा उस पर एक column लिखा होता है लिखित लिखित मतलब आप external exam जो देते हैं जो आपका परिच्छा होता है दूसरे exam center पर जा करके उसको लिखित column में include किया जाता है PNP के result पर ठीक है उस लिखित वाले column को पूरा जोड़ लिजे लिखित वाले में external exam में अगर आपका 50% अंक आता है सभी को जोड़ने के बाद से वो 275 में पूरा marks होता है 275 में आप उसका प्रतिशत निकाल लिजे अगर आपका प्रतिशत 50 से कम होता है तो आप माने जाएंगे कि औसत अंक के आधार पर आप अनुत्रिन हो रहे हैं अब इसका म 25 अंक पासिंग मार्क्स होता है इसी वज़र से औसत अंक यहाँ पर 50-35 डिसाइड किया गया है अब लिखित वाले सभी कोलम को आप जोड़ लिजे अगर आपका 50-30 से कम आता है तो आप ये माने जाएंगे कि औसत अंक की आधार पर आप अनुत्रिन हो रहे हैं ठीक है उस अंक जोड़ने के बाद से आपका 50-30 से अधिक आता है उस कंडिशन में आपको प्रथम समेश्टर में प्रमोट कर दिया जागा भले ही आपकी सेकेंड समेश्टर में एक या फिर दो सब्जेक्ट में बैक लगी होगी लेकिन आपको सेकेंड समेश्टर में बैक पेपर दे प्रथम semester में औसत अंक के आधार पर promote का लाब दिया जाएगा अगर आपका semester back हुआ है मतलब कि 3 या फिर 3 से ज़्यादा subjects में back लगी है उस condition में अगर आपका औसत अंक के आधार पर आप उत्तिर्ण भी होते हैं तब भी आपको promote नहीं किया जाएगा क्योंकि semester back की rule ये कहती है NCT की guidelines के अनुसार कि आपको जिस semester में आपका back लगा है उस semester के सारे papers आपको फिर से clear करने होंगे मतलब second semester में अगर आपका 3 या फिर 3 से ज़्यादा subjects में back लगा है तो second semester तो आपको फिर से प्रसिक्षन लेना ही होगा हर हाल में और उसके सारे paper को clear करने होंगे और उस condition में आपको प्रथम semester के भी सारे paper clear करने होंगे उसके बाद ही आप 3 सेमेश्टर में enrolled माने जाएंगे यहाँ पर जो भी बाते और सत अंक क्याधार पर उत्रिंड करने की बात की जारी है या फिर promote करने की बात की जारी है यह सिर्फ प्रथम semester के result का ही मामला है इससे 33 semester DLA 2019 batch का कोई भी लेना देना नहीं है यह सिर्फ मामले प्रथम semester के result को जारी करने के लिए मोहर लगने जा रही है आप पूरे प्रस्ताव पर इसके बारे में इस article में चर्चा की गई है वहीं परिक्षा रद्ध होने के बाद से 12 वी के अभीर्थियों को किस प्रकार से promote किया जाए उनको अंक किस आधार पर दिया जाए इसके संदर में आप screen पर article देख पार होंगे कि CBSC तयारी कर रहा है और जल्द ही इसके संदर में formula तयार करके जुलाई में इनके result की गोशना करने की कोसिस की जाएगी वहीं अगर UP board की बात की जाए तो UP board ने पहले सा ही तयारी कर रखी है उनके द्वारा pre board exams के marks और 11 वी के marks पहले ही website पर upload करा दिये गये थे अब अगर बहुत समभानाय हैं कि UP board की परिशाय निरस्त हो जाएंगी उसके बात से उसी internal marks और pre board exams के आधार पर ही इनके marks को alert करते हुए इनके result की गोशना की जा सकती है CBSC board के द्वारा जो 12 हुई की board परिशा को रद की गई है उसके बाद से CBSC board को करोड़ों रुपए की बचत हुई है क्योंकि प्रतेक छात्र से board परिशा के नाम पर 1500 रुपए वसूला जाता है अब ये 1500 और लाखों की संख्या में आप भेरती थे तो आप जोड़ सकते हैं कि करोड़ों रुपए CBSC को बचत हुई है परिच्छा रद होने की बज़़ा से तो दोस्तों ये थी आज की कुछ प्रमुख खबरें आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के मादम से जरूर बताईगा और ऐसे ही मतोपूर्ण अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद भवान करें आपका दिन शूब हो